हेलो और वेलकम बैक टू अनदर सीरीज ऑफ सेलीनियम वीबी इस वीडियो में आज हम फिफ्ट पार्ट में बात करेंगे डबल क्लिक हम डबल क्लिक कैसे परफॉर्म करते हैं किसी वेबसाइट पर तो अगर आपने सीरीज नहीं वाच किया तो आप जाके शुरू सी आप की स सिरीज देख सकते हैं तो मैं पास कुछ वेबसाइट मेरे पास एक यह वेबसाइट है यह यहां पर यह हमारे पास थो एक कर आदे करेंगे तो अ कि आदे क्लिक करेंगे इंस्पैक करके element और सबसे पहले हम चलते अपने कोडिंग विंडो की दरफ यह हमारा website का नहीं है हम यहां पर जो है get कर देंगे to make it short and simple तो मैं इसको first of all मैंने जो है जो preliminary codes है वो मैंने पहले सही type कर रहे है लेट से मुझे इस element को पकड़ना है double click element right तो मैं इसके लिक वैडिवल लूँगा dim double click element as selenium.web element right right click क्या inspect क्या मैंने इसके पास एक डिव टैग है डिव टैग के अंदर आपका पी टैग आ रहा है पी टैग में आपके पास जो है आईडी है तो इसको basically कहते लिए सकते हैं मैंने आप बोला इसको डिव इसके बाद आप दिए स्पेस फिल पी के अंदर आगा है आपके पास add the rate id आगी आपके पास id is equal to let's say id is equal to this so हमारा basically 101 आगया हमारा cs बन गया है राइट css बन गया हमने css बना दिया शको 101 set double click is equal to micron dot find element by css right इसको आपने कर दिया है आप अपने find कर लिया find करने के बाद micron dot आपने बोला actions dot आपके पास एक method है click double click double open parenthesis करोगे तो आपको बोल रहा है किस element पर डबल क्लिक करना चाहते हैं obviously आपको double elementize dot perform let's say मैं इसको run करता हूं run करने के बाद it should work check करोगी इसने double click कर दिया और यहां पे इसकी जो है list जो है appear होगी है right मेरे पास एक और website से टेस्टिंग किया है वो भी तो मैं आपको एक और एक जांपल देता हूं कि हमार पास है जब आप यहां पर double click करोगे तो यहां पर यहां पर डान डावल क्लिक आपको लिखा जाएगा राइट let's say मैं इसको second example देता हूं आपको इसका जो है मैंने URL पात कोपी कर लिया है प्रेस्ट कर दिया हमाने और डबल क्लिक आपको राइट क्लिक कीजिए पर आप इंस्पेक कीजिए let me दिया इस देव और बटन इड टैग राइट तो आप सिंप्ली आप इसे कोपी कंट्रोल एफ देव इसके बाद आपका और इसमें आपका आप सिदा बटन आप लिख सकते हैं आप अगर आप चाहते हो तो को बटन बटन टैग है आपका है कंट्रोल एफ बटन पर आपका और आपका पर आपका आपका कैसर बन गया आपका यह कोपी कीजे पेस्टिट एट आपका आपका जो आपका यह से मेथद यूज करना डबल क्लिक आपका पर फ़र्म करना राइट let's pick click करता हूँ और रन करता हूँ yes you have done a double click let's say you want to pick its text right click inspect element it has a double click message right अब इसको यहां पर आपका पास पी टैग है पी के अंदर आईडी है आईडी में आप इसको यह डाल सकते हो पी देनी वैब आईडी इसके आपने आपकी जो है इसमें capture होगी आईडी और इसको मालनी जागर आपको इसको टेक्स्ट केप्चर करना है यह प्रिंट कराना है let's say debug.print my chrome.find element sorry find element by CSS एस राइट उसके बाद आपके पास एक method.txt अगर आपको जो एक text इसका यहां print कराना चाहते हैं immediate window पे run किया मैंने run करने के बाद वेबसाइट लोड हो गई है हमारी और वेबसाइट maximize हो गई है double click आपने कर दिया है और आपका text भी जो है print हो गया immediate window में है so यह हमारा था double click का method actions class का तो जल्दी मिलूंगा आपसे next tutorial में till then you stay healthy and stay safe bye bye